एक फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है कि मान लिया अगर टोटल थर्टी चैप्टर्स हैं मैथमेटिक्स के अंदर, तो एक बच्चा बोलेगा कि मैं पूरे थर्टी चैप्टर्स करूँ मान लिया सिक्सटी परसेंट की एफिशिएंसी तक, या फिर मैं पंद्रह चैप्टर करूँ हंड्रेड परसेंट की एफिशिएंसी तक। तो I will say it is a better situation कि अगर हम सारे चैप्टर एक मिनिमम लेवल तक तैयार करें। और उसके पीछे लॉजिक बहुत सिंपल है कि कोई भी पेपर होगा, जैसे मैथमेटिक्स का होगा, मान लीजिए उसके अंदर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आने हैं, तो वो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस ऐसे नहीं हो सकते सारे सारे ईजी आ जाएँ, सारे सारे टफ आ जाएँ। उसमें एक डिस्ट्रीब्यूशन होगा कि पंद्रह क्वेश्चन ईजी हैं, पाँच क्वेश्चन मान लिया मॉडरेट हैं, पाँच क्वेश्चन टफ हैं, समथिंग लाइक दिस. पंद्रह की बजाय वो ऐसे भी हो सकते हैं दस ईजी हैं और दस मॉडरेट हैं, पाँच टफ हैं, इस तरह के क्वेश्चन भी हो सकते हैं। तो ज़्यादा नंबर ऑफ चैप्टर करने से अगर मैं ईजी क्वेश्चन कर पाऊँ तो that is a better situation, because जो ईजी पोर्शन होगा उसमें ऐसा हो सकता है कि मान लें अगर हमने पार्शियल सिलेबस करके जाएँ, केवल पंद्रह पंद्रह चैप्टर ही करके जाएँ, तो ऐसा हो सकता है कि जो हम चैप्टर करके गए उसके तीन ही चैप्टर से ही ईजी क्वेश्चन आया, बाकी सातों चैप्टर हमारे टफ वाले चीज़ में यूज़ हो गया या फिर उस रीजन में आ रहा है। अगर हम सारे चैप्टर करेंगे तो हम हर चैप्टर के ईजी ईजी वाले क्वेश्चंस कर पाएंगे। तो जो पेपर के अंदर स्कोरिंग पार्ट होता है, जो ईजी वाला पार्ट होता है, वो we should be able to attempt. This is the logic behind it. तो मैं तो हमेशा ये बोलता हूँ कि अगर दोनों के बीच में हमें ऑप्शन है तो हमें एक मिनिमम लेवल तक, मिनिमम लेवल तक का, तक का मतलब क्या है कि हमने चैप्टर किया और जो मेंस की एक्सरसाइज है उसके थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन हमसे सॉल्व हो रहे हैं, तो बस वो ठीक ठाक है, बाकी अगर नहीं हो रहे हैं तो चलेगा। तो उससे क्या होगा कि हमारा जो स्पैन होगा पेपर के अंदर जहाँ पे हम अटेम्प्ट कर सकते हैं वो बढ़ जाएगा और मार्क्स के आने की, ज़्यादा आने की संभावना बढ़ जाएगी। अच्छा, इसमें बहुत छोटा सा एक ये है, आ, जैसे मैंने बोला कि Medium level तक कवर करें, इस बात का मतलब ये है मैं उस बच्चे की बात कर रहा हूँ जो आई I T JEE में एवरेज बच्चा, मतलब I I T JEE mains के हिसाब से एवरेज बच्चा है ऑफकोर्स। अब किसी को मान लें एक चैप्टर पढ़ने में उसे दस घंटे लग रहे हैं, बीस घंटे लग रहे हैं छोटा सा चैप्टर पढ़ने में, तो फिर उसके लिए तो it will be difficult कि हम सारे चैप्टर को एक मिनिमम लेवल तक ले जाएं। फिर तो वो अपने थोड़े से स्कोरिंग चैप्टर छांटे और उसमें से एक मिनिमम लेवल तक ले जाए, जिसको केवल बोर्ड के लेवल तक की प्रिपरेशन है। I was talking about जो भी I I T JEE mains में सीरियसली फाइट देने वाला है। All the very best.